हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं foundation course second chapter concept of disparity. और ये वीडियो सभी के लिए यूजफुल है, सभी के लिए दैट मीन्स अगर आप regular कर रहे हो या डिस्टेंस से कर रहे हो, क्योंकि Foundation Course क्या होता है सभी कोर्स के लिए। अगर आप regular कर रहे हो sem 1 sem 2 में जो होता है foundation course 1 foundation course 2 वो सिमिलर होता है, चाहे आप बी कॉम कर रहे हो, बैफ कर रहे हो, बी एस सी I T या बी एस सी कोई भी कोर्स करते हो, अगर आपको Foundation Course है so there will be a similar जो सिलेबस होता है वो सभी के लिए सेम होता है, ठीक है। सिर्फ पेपर्स क्या हो सकता है, डिफर हो सकता है डिपेंड अपॉन दी कॉलेज, क्योंकि कॉलेज क्या करता है, अलग अलग टीचर्स अलग पेपर प्रिपेयर कर सकते हैं, so they may be like that may be a different, but क्या होता है जो लॉन्ग आंसर वो क्वेश्चन सेम ही होते हैं, सिर्फ ऑब्जेक्टिव थोड़ा सा डिफरेंट होता है या उसको अलग तरीके से पूछा जाता है। सो अगर आप डिस्टेंस से हो या regular से हो या कोई भी आप कोर्स कर रहे हो, अगर आपके लाइक आपके सिलेबस में आपके सब्जेक्ट्स में इंक्लूड है Foundation Course, सो ये वीडियो आपके लिए यूजफुल है। इसके पहले मैंने एक फर्स्ट चैप्टर के ऊपर ऑलरेडी डिस्कस किया है, उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा आई बटन में, सो आप वो देख लीजिएगा। वो बेसिक वहाँ पे सारी चीज़ें थोड़ा आपको नॉलेज हो जाएगा। सो उसके बाद जो है ये चैप्टर्स कंटिन्यू कीजिए। एंड जो भी मैं वीडियो में डिस्कस करूंगा that is important questions only, ठीक है। और साथ में मैं आपको कंसेप्ट भी क्लियर करते जाऊंगा, तो आपका syllabus as well as important questions दोनों कवर हो जाएगा। एंड फाउंडेशन के ऊपर कोर्स के ऊपर ऑलमोस्ट दस वीडियो रहेगा। फर्स्ट वीडियो मैंने बना दिया है, दिस इज सेकंड वीडियो, और आठ से दस वीडियो और ऐसे आएंगे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर आएगा, ठीक है। एंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का भी वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाया था लास्ट ईयर, तो वो भी आप रेफर कर सकते हो, ठीक है। पहले हम डिस्कस करते हैं concept of disparity. Disparity basically means होता है एक तरीके का भेदभाव, ठीक है। अब भेदभाव किस में हो सकता है, या तो upper caste lower caste, right, इस तरीके का भेदभाव हो सकता है, या तो फिर मेल एंड फीमेल का होता है, राइट। जैसे कहीं पे काम करते हैं तो मेल एंड फीमेल का, मेल का सैलरी ज़्यादा होता है, फीमेल का कम होता है एक तरीके का। जैसे अगर कोई अपर कास्ट लोअर कास्ट कहीं स्कूल में जैसे पढ़ने जाते हैं बच्चे, वहाँ पे अगर लोअर कास्ट का है तो उसके साथ कोई नहीं बैठता है या उसको उस तरीके का दर्जा नहीं दिया जाता है, राइट। सो ये तरीके का जो भेदभाव अपने इंडिया में होता है उसके बारे में हम देखें। जैसे वुमेन का स्टेटस, अभी आप देखिए कि मेल का ज़्यादा इंपॉर्टेंस माना जाता है, फीमेल को उतना इंपॉर्टेंस नहीं देते हैं। सो, ये सारी चीज़ें जो होती है उसी को हम क्या बोलते हैं, disparity. Disparity बेसिकली एक तरीके का भेदभाव, चाहे वो कास्ट से हो चाहे वो मेल फीमेल का, so it depends, okay. So वो सारी चीज़ें हम डिटेल में डिस्कस करेंगे ये चैप्टर के बारे में। तो अगर आपको ये disparity समझ गया तो आप क्या कर सकते हो, मैं ये क्यों बताया, क्योंकि अगर आपको ये समझ गया ना तो आप क्या कर सकते हो, हर पॉइंट को थोड़ा खुद के ओन वर्ड में क्या कर सकते हो, लिख सकते हो। आई कॉल्ड फैकोलॉजी, आप ढेर सारा फैकोलॉजी कर सकते हो, सिर्फ आपको कंसेप्ट पता होना चाहिए, ठीक है, कि भाई ये सेकेंड चैप्टर का क्वेश्चन है और फिर ये क्वेश्चन पूछा तो उसके हिसाब से अगर ये इस जो पॉइंट मैंने बताया इसके ऊपर दो तीन पॉइंट एक्सप्लेन करोगे तो भी आपको मार्क्स मिल जाएगा। स्पेशली जो डिस्टेंस से करते हैं वो अगर जनरल में आंसर लिखेंगे तो भी उनको मार्क्स मिलता है, ठीक है। सो इसके अंदर चार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है that will be discuss at the end of the video, video के लास्ट में मैं डिस्कस करूंगा। सो, इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है that is causes of declining, okay, जो सेक्स रेशियो है वो डिक्लाइनिंग क्यों हो रहा है, ठीक है, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। सेकंड, कौन कौन से वायलेंस होते हैं, ठीक है, अत्याचार अगेंस्ट वुमेन, और कौन-कौन से सोशल इकोनॉमिक्स प्रॉब्लम है, ठीक है, सोसाइटी में जो वुमेन्स को कौन-कौन सी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। एंड फिर लास्ट में हम डिस्कस करेंगे कि ये तीनों का जो वायलेंस है, ठीक है, और जो सोशो इकोनॉमिक्स प्रॉब्लम है उसको हम कैसे जो है कैसे सॉल्व कर सकते हैं, क्या सॉल्व पॉसिबल सॉल्यूशन है, ठीक है। तो ये बेसिकली चार क्वेश्चन है, सिर्फ आपको दो क्वेश्चंस पे, इस पे फर्स्ट एंड सेकंड पे क्वेश्चन पे फोकस करना है, बाकी आप ऑटोमेटिकली ये सारे एक्सप्लेन कर सकते हो, ठीक है। सो वीडियो अगर थोड़ा लंबा बन जाएगा, एक और चीज़, अगर आपको कुछ मिस आउट यहाँ पे लगता है या अगर मैं लाइक आपके पास कोई एग्जाम्पल्स है तो जरूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। पूरा वीडियो देखिएगा ध्यान से। इस टॉपिक का नोट्स मेरे वेबसाइट पे लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ठीक है। पहले हम देख लेते हैं causes of declining gender ratio. Gender ratio basically men female जो होता है उसका रेशो क्यों डिक्लाइन हो रहा है, कम क्यों हो रहा है, डिक्लाइन मतलब कम होना, ठीक है। कॉसेस कौन से ऐसे कारण है जिसकी वजह से जो जेंडर रेशो है वो कम हो रहा है, उसके बारे में हम कौन को उसके बारे में डिटेल में हम स्टडी करेंगे, ठीक है। अब पहला पॉइंट क्या है, मेल डोमिनेशन। मेल डोमिनेशन मतलब ये होता है कि हमारे इंडिया में मेल को ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाता है एज कंपेयर टू फीमेल। अब यहाँ पे ऐसा भी होता है कि बहुत सारे फैमिली जब वो चाहते हैं कि उनके फैमिली में फर्स्ट जो मेंबर आए वो मेल ही हो, उसके लिए वो बहुत सारी जो पूजा या बहुत सारे अलग-अलग तरीके से वो प्रेरणा करते, मतलब प्रार्थना करते कि ऐसा हो। तो ये कि समझिए कि उसकी वजह से। और दूसरी बात क्या होता है कि जितना आ, लोग सोचते हैं, मतलब जो अभी यहाँ पे वही चीज़ है डिक्लाइनिंग के, लोग ये सोचते हैं कि अगर मेल रहेगा तो वो क्या होगा कि हमारा जो ख्याल रखेगा जब हम बूढ़े हो जाएंगे, उस तरीके वो चाहते हैं, लड़की रहेगी तो चली जाएगी शादी करके, ऐसा सोचते हैं। सो इसकी वजह से क्या होता है कि बहुत सारे लोग फीमेल को नहीं चाहते कि भाई उनके घर में फीमेल पैदा हो, ठीक है। इसके लिए यहाँ पे मेल डोमिनेशन, इसकी वजह से क्या होता है कि जो जेंडर रेशो है वो क्या हो रहा है, डिक्लाइन हो रहा है, ठीक है। आर यू गेटिंग? जो चीजें मैं बता रहा हूँ यहाँ पे आप खुद से अपना खुद का पॉइंट क्या कर सकते हो, एक्सप्लेन कर सकते हो। मैं सिर्फ एक आइडिया आपको दे रहा हूँ कि हाँ ये पॉइंट में आपको इस तरीके से जो चीजें एक्सप्लेन करनी है, ठीक है। इन्फेंट एंड मटरनल मोर्टेलिटी, अब ये क्या होता है, मोर्टेलिटी रेट क्या होता है? जैसे एग्जांपल के तौर पे जो बच्चे एक वन मंथ से लेके ट्वेल्व मंथ के बीच में होते हैं, उनको उनका क्या होता है, या तो वो मरने से लाइक पैदा होने से पहले मर जाते हैं, या तो जैसे पैदा होते हैं कुछ एक दो महीने के बाद मर जाते हैं। तो ये इसकी वजह से भी क्या हो रहा है कि जो रेट जेंडर रेशियो है वो क्या हो रहा है, कम हो रहा है। तो अब बोलोगे सर ये कैसा होता है? देखो इसको फीमेल फर्टिसाइड भी बोलते हैं, इसके ऊपर मैंने खुद रिसर्च किया था when I was in college, जब मैं डिग्री कर रहा था, I was preparing for speech, female जो फर्टिसाइड है उसके ऊपर प्रिपेयर कर रहा था। सो, यहाँ पे आई गॉट टू नो कि जब मैं हॉस्पिटल में गया थोड़ा सा सर्वे करने के लिए, तो वहाँ पे मुझे पता चला कि डॉक्टर ने बोला अगर दिन भर में दस, दस प्रेग्नेंट वुमेन्स होते हैं, उसमें से उसने बोला कि अप्रोक्सीमेट सेवेंटी परसेंट Like people don't want the their baby, ठीक है, due to X Y Z reason. कैसा? पहला रीज़न कि वो उतना स्टेबल नहीं, इसके लिए नहीं चाहिए, या तो फिर आ, उनके घर वाले अलाउ नहीं कर रहे, या तो फिर उनको गलती से हो गया है। सो बहुत सारे ऐसे कारण रहते। सो आप ये समझिए कि जो बच्चा पैदा होने से, मतलब दुनिया देखने से पहले उसको मार रहे हैं, अबॉर्शन करा रहे हैं, वो चीज़ है। और कुछ पैदा हो रहा है उसके बाद क्या हो रहा है, फीमेल हो जा रही है, इसकी वजह से क्या कर रहे हैं उनको प्रॉपर माल न्यूट्रिशन, प्रॉपर खाना, ये मतलब जानबूझ के क्या कर रहे हैं उनको मार रहे हैं। So that is what the infant mortality rate. और हमारे इंडिया में इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट बहुत ज़्यादा है, क्योंकि हमारे देश में देखिए जैसे खाने का जो पोटेश न्यूट्रिशन चीज़ है वो चीज़ नहीं मिल मिल पाती है, स्पेशली अगर वो फीमेल पैदा होती है घर में। सो, इस तरीके इसकी वजह से भी क्या हो रहा है, जेंडर रेशियो डिक्लाइन हो रहा है। वहीं अगर मेल हो जाए तो उसका क्या होता है, बहुत अच्छे तरीके से ख्याल किया जाता है। फिर उसके बाद पावर्टी। अब बोलोगे सर पावर्टी की वजह से कैसे जेंडर रेशियो कम हो रहा है? देखो जेंडर रेशियो में कैसे हो रहा है डिक्लाइन कि लोग क्या चाहते हैं कि हमारे घर में मेल हो, क्योंकि जब मेल पैदा होगा, जब कोई मेल मेंबर आएगा हमारे घर में तो वो बड़ा होके हमारी गरीबी दूर करेगा। इसके चक्कर में वो क्या करते हैं, पूरा क्रिकेट टीम खड़ा करने की कोशिश करते हैं, जिसमें क्या होगा, जितने लोग रहेंगे काम करेंगे और फिर उसकी वजह से क्या होगा, हमारी गरीबी दूर होगी। So that is what the poverty. So इसके लिए क्या लोग क्या चाहते हैं, मेल हो फीमेल नहीं हो। फिर उसके बाद lack of empowerment of women. Empowerment of women, आप खुद सोचिए कि आज के वक्त में अगर कोई लड़की या कोई औरत अगर अपने आप को आगे बढ़ना चाहती है, उसको बिजनेस करना है, तो सबसे पहले उसके फैमिली से फेस करना पड़ता है, उसके हस्बैंड को मनाना पड़ता है। दूसरा सबसे बड़ा इनका जो प्रॉब्लम आता है, लाइक सोसाइटी को बहुत सारे क्रिटिसाइज करते हैं, अरे ये बिजनेस करेगी, ये करेगी, लाइक सो बहुत सारे उसको सुनना पड़ता है। प्लस अगर ये सब होने के बाद क्या होता है, उसके रिलेटिव्स, फाइनेंशियल प्रॉब्लम, सो बहुत सारे language problem, male and female का जो पार्शियलिटी मतलब वर्क प्लेस पे होता है, सो ये सारी चीज़ों को उसको फेस करना पड़ता है। और कोई भी क्या करता है, इसको एम्पावरमेंट नहीं, मतलब इसके लिए क्या करता है, ज़्यादा सपोर्टिव नहीं रहता है। हालांकि गवर्नमेंट ने बहुत सारे पॉलिसीज बनाए हैं, बट इसकी वजह से भी क्या होता है, जो रेशो है, जेंडर रेशो, वो क्या हो रहा है, डिक्लाइन हो रहा है। माल न्यूट्रिशन, अभी मैंने बोला था फीमेल का माल न्यूट्रिशन क्या होता है कि आप समझिए, माल न्यूट्रिशन ऐसा होता है कि जब कोई भी बच्चा लाइक पैदा होता है, बेबी बॉर्न होता है, ठीक है, गर्ल बेबी बॉर्न होता है, तो उस टाइम पे जब घर वाले क्या करते हैं, उनको भाई न्यूट्रिशन खाना मिलना चाहिए, या तो जब वो पेट में रहता है तभी भी उसको न्यूट्रिशन खाना मिलना चाहिए। हालांकि पहले क्या था, रूल था कि भाई रूल नहीं था कुछ भी, कोई भी क्या कर सकता था, चेक कर सकता था कि मेल है फीमेल है, उसके हिसाब से क्या करते थे वो अबॉर्शन करा लेते थे। बट वो बाद में गवर्नमेंट ने उसको जो है उसके हिसाब से एक्ट बनाया और उसको इलीगलाइज किया। उसके वजह से बहुत बड़ा पनिशेबल एक्ट है वो, समझो कि बहुत सारा बहुत बड़ी आपको जो है जेल हो सकती है, प्लस आपको फाइन हो सकता है। फिर उसके बाद अभी क्या, अगर वो गलती से हो जाता है तो उसको क्या करते हैं कि प्रॉपर खाना नहीं देते हैं, मतलब खाना मिलता है, लेकिन क्या होता है कि एक बेबी को नरिश, मतलब एक बेबी को स्ट्रांग अच्छा हेल्दी होने के लिए उसको बहुत अच्छा, मतलब उसके पेरेंट्स को साथ में और प्लस बेबी को उसको वैसा सारी चीज़ें क्या करना मिलना चाहिए। इनिशियल स्टेज पे तो माँ को अच्छा खाना मिलना चाहिए, मतलब अच्छा प्रोटीन आहार मिलना चाहिए। तो उससे क्या होगा कि वो ब्रेस्ट फीडिंग क्या होगा तो वो ताकतवर होगा बेबी, तो मरने का चांसेस बहुत कम रहेगा। क्योंकि कोई किसी भी इंसान को बीमारी या कोई भी चीज़ होता है तो basically just because of the weakness, तो वीकनेस क्यों आता है, अगर हम उतना प्रोटीन या जो चीज़ें हमको हमारे बॉडी को रिक्वायरमेंट अगर नहीं मिलेगा so we will become weak, और जब वीक बनते जाएंगे तो फिर वो ऑटोमेटिक जो है बहुत सारे डिसीज क्रिएट होते हैं। सो, ये भी हमारे इंडिया में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, और इसकी वजह से क्या होता है फीमेल को उतना ज़्यादा दर्जा नहीं दिया जाता है, और उसकी वजह से क्या होता है कि जो रेशो है वो डिक्लाइन होता है। फिर सोशल स्टेटस ऑफ वुमेन, आज देखिए कि वुमेन का स्टेटस कहाँ पे क्या किया जाता है, उनको उनके साथ क्या किया जाता है, इंडोर एक्टिविटी में इन्वॉल्व किया जाता है। क्यों क्या करेंगे, घर के अंदर ही काम करेंगे, घर का अपने बच्चों को केयर करेंगे, पोछा लगाएंगे, कपड़ा धुलेंगे, ये सारी चीज़ें, बाहर के एक्टिविटीज़ में नहीं रहता है। और दूसरी बात, उनकी सुनी भी नहीं जाती है। अगर कोई फीमेल चाहती है कि बस मुझे दो ही मेंबर्स चाहिए, हम दो हमारे दो कंसेप्ट, ठीक है, लेकिन क्या होता है कि उनका नहीं सुना जाता है। वो क्या चाहते हैं, घर वाले क्या चाहते हैं वो इंपॉर्टेंट है। सो, इस तरीके, और इसमें यह भी होता है कि लोग चाहते हैं कि भाई मेल ही डोमिनेंस, मतलब मेल ही पैदा हो, उसकी वजह से उस क्या करते हैं, वो ऐसा सोचते हैं कि भगवान का देन है तो हमको क्या करना चाहिए, एक्सेप्ट करना चाहिए, हमको मना नहीं करना चाहिए। सो, इस टाइप का मेंटेलिटी इस टाइप का होता है। सो, उसकी वजह से आप समझिए कि जो है, जो भी अगर कोई करना भी चाहता है कुछ अच्छा, तो उसके लिए क्या होता है वहां पे नहीं, ये पॉसिबल नहीं होता है। आगे भी हम पढ़ने वाले हैं और भी क्या क्या अत्याचार होते हैं। फिर लैक ऑफ एजुकेशन, अब देखिए जेंडर रेशियो क्यों डिक्लाइन हो रहा है, because of the lack of education. Lack of education मतलब पढ़ा लिखा नहीं, जानकार होना चाहिए। जानकारी तो कैसे भी हो सकती है भाई, उनको अवेयरनेस करा दोगे तो जाहिर सी बात है तो उससे बहुत हद तक रुक जाएगा। लेकिन लोगों को पता ही नहीं है ना कि भाई फीमेल का क्या इंपॉर्टेंस है। जितना मेल को आप प्रेफरेंस दे रहे हो उतना सेम अगर फीमेल को प्रेफरेंस दो तो इक्वलिटी अगर करोगे तो ज्यादा बेटर है, right. So these are the gender declining. क्यों डिक्लाइनिंग हो रहा था, ये सारे कारण, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गएगा। अगर आपको ये समझेगा तो आप और आपको ये बहुत जल्दी और जल्दी समझ में आएगा। देखो violence against women, कौन कौन से जो अत्याचार होते हैं वायलेंस जो वुमेन्स के साथ, वो उसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। तो सेक्सुअल हरासमेंट आपने काफ़ी टाइम सुना रहेगा, राइट, चाहे वो वर्क प्लेस हो, जहाँ पे काम करते हैं, आपने एड्स भी देखा रहेगा। सो सेक्सुअल हरासमेंट हर जगह होता है। हरासमेंट कैसे, जैसे एग्जांपल के तौर पे ज़बरदस्ती उसको काम दे देना, उसको एक्स्ट्रा स्ट्रेच कराना, सो, बहुत सारे मतलब अलग अलग केसेस में अब्यूजिव लैंग्वेज यूज़ करना, राइट, पार्शियलिटी करना उस तरीके से। जो एक बॉस रहता है मेल, वो क्या करता है उसको जो अलग तरीके से हरासमेंट, तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा हो गई है स्पेशली वर्क प्लेस पे।
सो, ये ये चीज़ों को मतलब ये समझो कि उनके साथ ये वायलेंस होता है, ये हर जगह होता है, चाहे वो वर्क प्लेस हो या वर्क प्लेस नहीं भी हो। फिर डाउरी सिस्टम, ये एक्ट था 1961 में, और ये डाउरी सिस्टम को, डाउरी क्या होता है, दहेज। तो अब क्या होता है कि इसकी वजह से भी बहुत सारे लोग सुसाइड कर रहे थे, क्योंकि डाउरी सिस्टम में दहेज नहीं मिलने की वजह से या दहेज ज़्यादा मतलब कम मिल रहा है इसकी वजह से फिर उसको टीसिंग करते थे, और फिर टीस करने के बाद फिर क्या करते थे उसको, वो बेचारी जो भी औरत जितना हो सकता अगर कोई संभल सका तो ठीक है, अपने आप को कंट्रोल किया, अदरवाइज फिर वो क्या करते थे मतलब अपने आप को जो है पूरी लाइफ ही ख़त्म कर देते। सो, ये डाउरी सिस्टम भी समझो कि आज भी ऐसा नहीं है, आज भी जो पढ़े लिखे हैं ना वो लोग भी ये यूज़ करते हैं। इवन I know अभी मांगने का तरीका सिर्फ अलग हो गया, बस क्या होता है कि कोई भी एक रिवाज बन गया है कि अगर पढ़ा लिखा लड़का रहेगा, शादी करेगा तो फिर उसको दो पहिए की गाड़ी या चार पहिए की गाड़ी ऐसे इस तरीके से मतलब मांगेंगे नहीं। भाई इतना बड़ा लड़का, घर का लड़का है तो भाई कुछ तो देना पड़ेगा ना, इज्जत है, नहीं तो इज्जत नीलाम हो जाएगी। लोग इसके बारे में सोचते हैं। सो आज भी डाउरी सिस्टम ऐसा नहीं है, लेकिन अगर कोई केस करता है तो उसके ऊपर जेल भी हो जाएगी, पूरे घर वालों के साथ में उसको जो है फाइन भी पे करना पड़ेगा। सो ये डाउरी सिस्टम बहुत ज़्यादा है, समझो आज भी होता है। एक गरीब बेचारा कैसे शादी करेगा। Child marriage, child marriage basically क्या होता है कि वो 18 प्लस होने से पहले क्या किया जाता है, उनका शादी कर दिया जाता है। ये पहले ऐसा होता था। इवन मैं जानता हूँ कि अप्रॉक्सीमेट 2000 से पहले, मैं आई थिंक मुझे एग्जैक्टली मेरा याद एज याद नहीं है, बट उस टाइम पे क्या होता था कि जो 10 साल 12 साल का है उनका शादी करा दिया जाता था। स्पेशली हिंदूज में ये चीज़ें ज़्यादा होती थी कि जैसे उनका जो 10 ईयर्स का हुआ उसके बाद तुरंत शादी करा देने का। और आप सोचिए कि वो मेल फीमेल उसको तो पता भी नहीं एक्चुअल की शादी होता क्या है, बट उस टाइम पे उनसे शादी मतलब उसका शादी करा दिया जाता। तो ये चाइल्ड चाइल्ड एक्ट आया, जहाँ पे क्या हुआ कि उनको मैरिज एक्ट, उसमें क्या हो गया कि अगर लड़की 18 प्लस है और लड़का 21 प्लस है तो ही फिर क्या होगा, मैरिज है, तभी पॉसिबल। अगर उससे पहले करेंगे so that will be a punishable, okay, वो पनिशेबल होगा और ये अलाउड नहीं है। अगर कोई कंप्लेन करता है तो उसके खिलाफ जो है अच्छा खासा केस बनेगा और उसको जेल भी जाना पड़ेगा। सो, ये चाइल्ड मैरिज जो है बहुत हद तक खत्म किया गया है, मतलब अभी तो नहीं है, स्पेशली नहीं, अभी तो नहीं है। इवन अभी कैसा है पता है, अभी सिस्टम थोड़ा चेंज हुआ। अभी क्या हुआ कि जैसे वो रिश्तेदार हैं तो पहले से उनके पेरेंट्स बात करके रख लेते हैं कि हाँ मतलब ये लड़का है उसका लड़का और शादी करेंगे, ये पहले से ही क्या करते हैं फिक्स कर लेते हैं उनके माँ बाप। सो स्टिल ऐसा नहीं है, बट वो बाद में जाके चेंज होता है, बट अभी के टाइम पे वैसा सिस्टम, बट अभी पूरी तरीके से चाइल्ड मैरिज खत्म हुआ। सेक्स सेलेक्टिव अबॉर्शन, ये जो मैंने आपको बताया ना मोर्टेलिटी रेट में कि लोग चाहते हैं कि मेल डोमिनेंस में कि सिर्फ मेल ही हो, फीमेल ना हो। तो पहले क्या होता था कि आप देख सकते थे कि मेल है फीमेल है, जो मैंने बताया। सो, यहाँ पे क्या हो गया कि जब फीमेल रहता था तो अबॉर्शन कराते थे, राइट, उसको ज़िंदगी में आने से, दुनिया में आने से पहले मार देते थे। सो, इस तरीके का उनके साथ अत्याचार होता था। Domestic violence, domestic violence basically means क्या होता है, जैसे औरत के साथ जो है गलत व्यवहार करना, उसके साथ जो है टीजिंग करना, इस तरीके का, उसको मारना, गाली गलौज करना। सो ये सब चीज़ें क्या होती है, डोमेस्टिक वायलेंस होती है। सो आज भी हमारे सोसाइटी में डोमेस्टिक वायलेंस होता है, रेप केस हो जाना, ये सारी चीज़ें क्या है, ये हमारे व्यवहार को, झगड़ा, सब चीज़ें फैमिली में, तो ये चीज़ें डोमेस्टिक वायलेंस होती है। ट्रैफिकिंग बेसिकली मीन्स क्या होता है कि आपने बहुत सारी मूवी में भी देखा रहेगा कि किडनैप कर लेते हैं, किडनैप करने के बाद क्या करते हैं, उसको दूसरे देश में बेचते हैं, क्या करने के लिए, काम कराने के लिए, गुलाम बनाने के लिए, सारी चीज़ें। और ये बहुत ज़्यादा होता है ट्रैफिकिंग। तो लोग क्या करते हैं कि इस चीज़ों में लड़की कहीं पे गई अकेले बाहर, मौका मिला तो उसको किडनैप करो और फिर क्या करो, उसको कहीं ऐसे जगह भेज दो जहाँ से दोबारा आ ही नहीं सकते। सो, ये चीज़ें ट्रैफिकिंग होती है। इसके लिए अगर आप ये देख रहे हो तो आप कभी भी नेक्स्ट टाइम कहीं पे भी जाओ ऐसे प्लेसेस पे तो केयरफुली रहने का, क्योंकि कभी भी किसी के साथ भी हो सकता है। सो, ऐसे तो ट्रैफिकिंग अभी ऐसा नहीं बंद नहीं है, ट्रैफिकिंग होता है, बहुत ज़्यादा होता है उसमें, किडनैप करके उनके साथ गलत शोषण सारी चीज़ें किया जाता है। सो, ये चीज़ उनके साथ वायलेंस होता है। Eve teasing, eve teasing basically means ये होता है जो यंग जनरेशन है, आप कभी ट्रेन पे जा रहे होगे, आप स्टेशन पे हो या फिर आप बस स्टॉप पे हो या आप सोसाइटी में कहीं पे जा रहे हो और कहीं पे लड़के खड़े हैं तो वो कुछ कमेंट पास करते हैं, तो that is what the eve teasing. Okay, और आपको पता है ईवा टीजिंग किस तरीके से करते हैं। सो, अगर आप करते रहेंगे तो प्लीज़, अगर बॉयज हो तो प्लीज़ ऐसा मत करो एंड बी लाइक एक मैन, एक अच्छा इंसान बन के क्या, if you want to talk, अगर बात करना तो सामने से सीधा नॉर्मल जाके बात करो, right. So it is not good. Okay, public place में ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा होता है। मैं खुद टीचर हूँ, even I travel at different places, so I see there, specially slum areas में तो बहुत ज़्यादा होता है, यहाँ पे जहाँ पे ओवर पॉपुलेटेड होता है। Rape case no need to explain, already you know that. Acid attack movie भी इसके ऊपर आई थी, राइट। ये सारे वायलेंस होते हैं एक जो है वुमेन के साथ, और अब ये तो उनके साथ वायलेंस होता है, अब उनको सोसाइटी में क्या फेस करना पड़ता है, okay, what is the actual problem of the women in the society, उस क्या टाइप के प्रॉब्लम। तो आप सिमिलर क्वेश्चन है, सिर्फ थोड़ा सा पॉइंट का डिफरेंस है, तो आप एक्सप्लेन कर सकते हो similar point. You can use this point by explain like to the explanation of this point. सिर्फ क्वेश्चंस क्या करेगा, अलग तरीके से पूछेगा, so you must aware of it, ठीक है। सोशो इकोनॉमिक सोसाइटी का जो इकोनॉमिक्स प्रॉब्लम समझिए क्या क्या फेसेस करते हैं। पहला प्रॉब्लम फेस करता है लो स्टेटस ऑफ वुमेन। तो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी एक्सप्लेन किया है social status of women. Low status of women that means उनको इंडोर एक्टिविटी के लिए जो काम करने के लिए बोला जाता है, आउटडोर नहीं। इंडोर मतलब घर का काम करना, सफाई पोछा, ये सारी चीज़ों मारने के लिए, पेरेंट्स का केयर करने के लिए, बच्चों का संभालने के लिए, बाकी उनको बाहर के एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व नहीं किया जाता। एंड वो जो भी चाहते हैं करने के लिए उनको नहीं चाहिए। जैसे अभी कोई शादीशुदा औरत है, उसको पढ़ना आगे, तो क्या करते हैं, उनके घर वाले अलाउ नहीं करते। दैट मीन्स Nobody listen to her, so that is what the low status of women. फिर उसके बाद problem of illiteracy. Illiteracy basically means हमने पढ़ा है यहाँ पे lack of education. So lack of education यहाँ पे क्या होता है कि हमारे इंडिया में प्रॉब्लम इसलिए है बिकॉज देयर इज इलिटरेसी, पता ही नहीं है कुछ, उनको पढ़ने लिखने कुछ आता नहीं। सो ये समझो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है जो एक वुमन फेस करता है इंडिया में। फिर violence against women हमने इतना सारा पढ़ लिया है, ठीक है। So you can write that all the points लिखोगे, you can write all the points and make a paragraph. Female foeticide और फुटिसाइड जो होता है मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन किया है, ठीक है, कि माल न्यूट्रिशन में और मटर्निटी में, मोर्टेलिटी रेट में कि बताया कि कैसे होता है कि वो बेबी बॉर्न होने से पहले उसको मार दिया जाता है due to X Y Z reason. मैंने रीज़न भी बताया, बहुत सारे फैमिली इशू रहते हैं, या तो वो खुद रेडी नहीं रहता है, गलती से हुआ, बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं। They, they are not financially good, so depends होता है। तो ये चीज़ आप समझो कि एक प्रॉब्लम फेस किया जाता है, right. So this is also female foeticide. अब यहाँ पे वो विडोज, अभी देखो विधवा हम जिसको बोलते हैं, ठीक है, विडोज। सो अब ये क्या होता है कि बहुत सारे, मतलब आप समझो कि आज, आज के टाइम पे तो थोड़ा कम चेंज हो गया, समझिए कि बहुत हद तक ट्रांसफॉर्म भी हो गया कल्चर, बट पहले का कैसे कल्चर था कि अगर कोई हस्बैंड मरता है तो उसके साथ उस औरत को भी जला दिया जाता था, तो ये साथी वाला जो सिस्टम था उसको ख़त्म किया। सो, अभी भी लेकिन ये माना जाता है कि अगर वो विधवा है तो वो कोई फेस्टिवल में नहीं कर सकती है सेलिब्रेट, कोई लाइक किसी का बेबी बॉर्न होता है, कोई सेलिब्रेशन हो रहा है तो वहाँ पे वो जा नहीं सकती क्योंकि अशुभ माना जाता है उसको, उसके बर्तन अलग होते हैं, उसके कपड़े अलग होते हैं, सारी चीज़ें। सो, उनको क्या मतलब सोसाइटी में एक जो है गलत अलग तरीके का ट्रीटमेंट उनको बेचारे को मिलता रहने के लिए। हालांकि अभी बहुत हद तक चेंज भी हुआ है, बट फिर भी ये बहुत ज़्यादा कॉस्ट करता है। सो ये भी एक प्रॉब्लम है जो एक विधवा औरत को फेस करना पड़ता है। तो ये that is what the widows, woe of widows. Problem at work place, I had already explain in the harassment. इसका तो बहुत सारा वीडियो भी आपने देखा रहेगा कि वर्क प्लेस पे कैसे लोग टीज करते हैं, एक बॉस कैसे अपने जो वर्क एम्प्लॉय है उसको कैसे टीज करता है, काम दे के, बार बार बुला के, एक्स्ट्रा वर्क करके, फोन करके, right. So that is what the problem of problem at work place. Problem of single parent families. अभी देखो ये पॉइंट आपको नहीं पता रहेगा, बट एक्चुअली में बहुत सारे प्रॉब्लम ऐसे, बहुत सारे ऐसे सिंगल पेरेंट्स प्रॉब्लम फेस करते हैं। सर कैसे? जैसे एग्जांपल के तौर पर अगर सिंगल पेरेंट्स है तो कभी एडमिशन लेने के लिए जाते हैं तो कहीं पे एडमिशन ही नहीं मिलता है। आप बीच में शायद आपने देखा रहेगा सोशल मीडिया पे एक ट्रेनिंग चल रहा था जहाँ पे आ, वो लेडी बेचारी एडमिशन कराने के लिए गई थी, बट वो कॉलेज वाले ने, स्कूल वाले ने मना कर दिया कि हम नहीं एडमिशन ले सकते because you are a single parents. तो सिंगल पेरेंट्स को भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम, अगर वो फीमेल है तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। So that is also a kind of problem. So ये चीज़ें, क्योंकि बहुत जगह क्या होता है कि एक्सेप्ट नहीं करते हैं, अब उनका रोल है जो भी, लेकिन दैट इज रॉन्ग, गलत है ना, तो ये प्रॉब्लम तो फेस करना पड़ता है। फिर लिमिटेड पार्टिसिपेशन इन पॉलिटिक्स, जाहिर सी बात आप देख लीजिए, हालांकि गवर्नमेंट ने कुछ रिजर्वेशन किया कि इतना फीमेल होना चाहिए, क्योंकि जब एक पार्टी है उस पार्टी के अंदर जब तक फीमेल नहीं रहेंगे तो प्रॉब्लम कैसे समझेंगे फीमेल का। सो, एक ऐसा मेंबर होना चाहिए मतलब उस पॉलिटिकल पार्टी में, ताकि वो क्या करे फीमेल के भी प्रॉब्लम समझे एंड उसके हिसाब से रूल्स एंड गाइडलाइन जो भी प्रोवाइड करे ताकि उनका भी हेल्प हो, राइट। सो ये लेकिन यहाँ पे पार्टिसिपेट नहीं करता बहुत सारे कारण की वजह से, फैमिली को या उनको डर लगता है कैसे फेस करना है, क्योंकि वो फीमेल है तो अपने आप को बहुत डर है कैसे फेस करेंगे लोगों को। So that is also one kind of problem which is faced by the women in India. अब आपने ये सारी चीज़ें पढ़ लिया, अब ये सबका सॉल्यूशन क्या है? ये सबका सॉल्यूशन ये है, इसका क्वेश्चन पूछ सकता है कि solution to the, explain the solution to the socio economics problem, तो या तो explain the solution of the violence against the women, अच्छा अलग तरीके से क्वेश्चन पूछ सकता है, डिपेंड्स। सो आप ये आंसर लिख सकते हो। पहले देखो एजुकेशन टू मेन, हमको क्या करना पड़ेगा कि उनको एजुकेट करना पड़ेगा, एजुकेट करना पड़ेगा, उनको अवेयरनेस सारी चीज़ें बताना पड़ेगा। और उसके लिए क्या करना है, सोशल अवेयरनेस कैंपेन। देखो आज के टाइम पे मैं खुद कॉलेज में पढ़ाता हूँ, तो उस कॉलेज में हमेशा डब्ल्यू डी सी करके होता है, वुमेन डेवलपमेंट सेल्स होता है, वहाँ पे क्या किया जाता है, उनको सारे राइट्स के बारे में डिस्कशन किया जाता है, उनके लिए अलग सेमिनार रखा जाता है जो बड़े बड़े एक्सपीरियंस लोग आके उनको बताते हैं, चाहे वो रिलेशनशिप से रिलेटेड हो, चाहे वो रेप केस से रिलेटेड हो, चाहे वो डिफेंस सिस्टम से, मतलब बहुत सारी चीज़ें क्या किया जाता है उनको ट्रेनिंग बताया जाता है। तो ये एजुकेट ही किया जा रहा है ना, उनको कैंपेन किया जा रहा है ना, ताकि उनको अपने हक के लिए सारी चीज़ें उनको बताया जाए पहले से ही। स्कूल लेवल में भी ये सारी चीज़ें बताया जाता है ताकि अवेयरनेस के, ताकि ये जो प्रॉब्लम है वो फेस ना करना पड़े, उसको खत्म किया जाए, ताकि जो मेंटलिटी है स्टेटस ऑफ वुमेन उसको चेंज किया जाए। फिर उसके बाद जो है सिंप्लीफिकेशन ऑफ लीगल प्रोसीजर। अब जाहिर सी बात अगर कुछ प्रॉब्लम होता है तो हमको कानून ऐसे बनाना चाहिए जो बहुत आसान हो, कोई झमेला ना रहे, तो डायरेक्टली क्या कर सकता है, अप्रोच कर सकता है। सो, आज के टाइम पे बहुत सारे लोग डरते हैं कि अरे कानून क्या होगा कुछ पता नहीं, मतलब बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड, तो इसकी वजह से क्या होता है दैट बिकम वेरी डिफिकल्ट। तो इसका सॉल्यूशन क्या है कि हमको एक लीगल प्रोसीजर, सिंपल प्रोसीजर बनाना पड़ेगा, तो उसके वजह से हम क्या कर सकते हैं, प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। फिर उसके बाद effective role of police force, जो पुलिस फोर्स है, जो रखवा सर्वेंट है गवर्नमेंट, उनको क्या करना पड़ेगा, थोड़ा एक्टिव होना पड़ेगा ये सारे एक्टिविटीज प्रॉब्लम को रोकने के लिए। आप समझिए कि अगर रेप को उसको रोकना है तो अगर पुलिस एकदम एक्टिव हो जाए तो जाहिर सी बात है बहुत हद तक कम हो जाएगा, राइट। सो हम पुलिस जो रोल है उनका क्या करना पड़ेगा, उनके अंदर बहुत सारी इफेक्टिवनेस लाना पड़ेगा, टाइमिंग डिसिप्लिन लाना पड़ेगा। सो ये सारी चीज़ों को क्या कर सकते हो, वो रोक सकते हैं। Positive approach at work place, जब एक फीमेल मेल करता है तो वहां पे हम यहाँ नहीं सोचना चाहिए नहीं कर पाएगी, ओके, इसके पास नॉलेज नहीं है ये चीज़ है। हमको क्या करना चाहिए, पॉजिटिव अप्रोच, हाँ हम मिलके साथ में एज ए टीम वर्क करेंगे। So there will be a changing the attitudes, organisation का एटीट्यूड चेंज करना पड़ेगा। जैसे वेस्टर्न कल्चर में होता है, I had work in a company based on UK company जो थी, वहां पे कोई भी वरना आज के टाइम पे कोई भी कंपनी में क्या होता है इस तरीके का भेदभाव नहीं होता है, ओके, बट स्टिल होता भी है। तो that it depend upon the level, उसका बॉस उसके हिसाब से वो करता है। बट ऐसा हमको क्या करना पड़ेगा, वहां पे पॉजिटिव एनवायरनमेंट क्रिएट करना पड़ेगा।
हमको स्ट्रिक्ट एडहेरेंस लेजिस्लेशन, मतलब एकदम स्ट्रिक्ट कानून बनाना पड़ेगा। जैसे एग्जांपल के तौर पे दुबई में अगर किसी ने लड़की, मतलब कोई लड़की को देख, सऊदी अरब में कोई देखता है, अगर कुछ ऐसा होता है केस, तो डायरेक्टली उसको आ, मार दिया जाता है, फांसी लगा दिया जाता है तुरंत के तुरंत, कुछ ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। सो हमको कुछ ऐसा स्ट्रिक्ट रूल बनाना पड़ेगा जिससे कोई करने से पहले सौ बार सोचे कि अगर मैं करूंगा तो मैं ख़त्म। तो इस तरीके का रूल बनाएंगे तो डेफिनेटली श्योर कुछ ना कुछ इंप्रूवमेंट्स होगा, राइट। सो ये सॉल्व होगा। फिर support from the religious leader, जो रिलीजियस लीडर होते हैं उनकी तरफ से भी क्या करना चाहिए, सपोर्ट करना चाहिए। सो हम ये प्रॉब्लम क्या कर सकते हैं, जो है सॉल्व कर सकते हैं। So religious leader you know that, ठीक है। स्पेशल इंकरेजमेंट होना चाहिए वुमेन्स के uh, लिए। अभी देखो बहुत सारे ऐसे वुमेन्स हैं जिनके पास लाइक बहुत सारे ऐसे टैलेंटेड लोग हैं। अभी मैं खुद कॉलेज में पढ़ा तो बहुत सारे स्मार्ट गर्ल्स लोग रहते हैं जो उनके पास बहुत टैलेंटेड है, बहुत अच्छा दिमाग है, तो उनको कुछ ना कुछ सपोर्ट मिलना चाहिए, चाहे वो फाइनेंशियली हो, चाहे वो गाइडलाइन, सारी चीज़ें उनको मिलना चाहिए ताकि वो अपने आप को लाइफ में अपलिफ्टमेंट कर सके, ताकि वो कोई चीज़ अचीव कर सके। इसके लिए गवर्नमेंट भी क्या किया, बहुत सारे ऐसे प्लान्स एंड पॉलिसी बनाए जिसमें फाइनेंशियली सपोर्ट मिलता है ताकि वो अपना बिजनेस सेटअप कर सके खुद से। बहुत सारे एनजीओज भी है, ठीक है, बहुत सारे ऐसे एनजीओज हैं। इवन जब मैं खुद गोवंडी में रहता था, I was like living in Govandi, okay, in 2019, जब मैं 2019 में गोवंडी में रहता वहाँ पे स्पेशली स्लम एरिया की बात करें, जैसे बांद्रा हो गया, कुर्ला हो गया, गोवंडी हो गया, मानखुर्द हो गया, ऐसे जगहों पे बहुत सारे एनजीओज हैं। सो, जैसे लोक सेवा संगम हॉस्पिटल है, सो, ऐसे बहुत सारे एनजीओ है, डिपेंड्स है उनका काम क्या होता है, वैरायटीज डिफरेंट वर्क होता है। सो, उनका काम क्या होता है, उनको जाके अवेयरनेस क्रिएट करना, अवेयरनेस उनको बताना, ट्रेनिंग देना, फिर उनको ट्रेनिंग देने के बाद कुछ पैसा फाइनेंशियल चाहिए, फाइनेंशियल पैसा हेल्प करके क्या करना, जैसे स्टिचिंग हो गया, उसके बाद फिर मेकअप का हो गया, तो इस तरीके का उनको चीज़ें सिखाना, बिल्ड करना, ताकि वो क्या करे, खुद का बिजनेस जो है स्टार्ट करके थोड़ा बहुत पैसे अर्निंग करे, डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट बन जाए। सो, इस तरीके का एक्टिविटी अगर हम करेंगे तो हो सकता है प्रॉब्लम जो भी हमारे इंडिया में जो प्रॉब्लम फेस करते हो वो सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। एक क्वेश्चन मैंने और बोला था, एक क्वेश्चन बाकी है। यहाँ पे क्वेश्चन आता है डिसेबिलिटी के लिए, कि डिसेबिलिटी के लिए मतलब problem face by the disable person. तो इसमें बहुत सारे पॉइंट आप जो है लेके एक्सप्लेन कर सकते हो। डिसेबल में, रिजर्वेशन सिस्टम में, एजुकेशन में जो स्टेटस का अलग अलग तरीके से फेस प्रॉब्लम किया जाता है, उसका नोट्स में लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ठीक है। तो आप पढ़ लीजिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा। डिसेबल हैंडीकैप पर्सन लोगों के लिए उसके ऊपर एक क्वेश्चन पूछता है। सो, आपका यहाँ पे क्या हो गया, सारी चीज़ें कवर हो गई। सो I am sure कि आपको वीडियो अच्छा लगा रहेगा। तो अगर आप लास्ट तक वीडियो देख रहे हो, अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपके लिए बहुत यूजफुल था, आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिली है, तो डेफिनेटली श्योर आप मुझे सपोर्ट कर सकते हो। डिटेल मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। पूरा वीडियो देखने के लिए guys thank you so much for watching video.